एक शंक्रेचर किसी मना सच्टानी नियानी प्रक्तिस्थानी कर सते बैठिये वहां पर फेरे उत्तर दिया गया है ठीका कारो ने नक्षत्राना महम शशी आपने यह कहना चाहा कि मैंने कहा कि छे ग्यानिंद्रियों से संपन कोई नहीं है आपने कहा गीता के पंद्रामे अध्या में मना सच्टानी इंद्रियानी शठी इंद्री के रूप में मन का वर्डन है तो छे ग्यानिंद्रियां हो गई जीता में कहा भगवान नक्षत्रों में में चंद्रमाहुं। पांच ग्यानिंद्रियों का जो नायक है वो छठा मन है। ग्यानिंद्रियों के अंतरगत मन नहीं है। इसका उत्तर है। संख्या की जिसी से छठा जिसका स्थान है पंच ग्यानिंद्रियों में पंच कर्मेंद्रियों का सरनिवेश हो गया। नयाईक जो हैं। यह न्यायाचारी मालूं है। नयाईक वैसे सिक जो हैं। वो छे इंद्रियां मानते हैं। पांच ग्यानिंद्रियों एक मन, मन को भी वो इंद्री मानते हैं, कर्मेंद्रियों को प्रिथक से स्विकार नहीं करते, तब उनके प्रस्थान में प्रत्यक्ष के अत्रिक्त और कोई प्रमान सिद्धी नहीं हो सकता, मन को भी इंद्री मान लें, तो प्रत्यक्ष की सीमा के बाहर कोई नहीं सकता प्रमान, इसलिए यह पर नक्षत्राना महम्शशी नक्षत्रों में चंद्रमा की गर्णा कहीं नहीं है, अधिपति के रूप में, नक्षत्रों से अतीत हो का नक्षत्रों के अधिपति चंद्रमा है, नक्षत्राना महम्शशी की सहिली में मनस्तष्ठानी इंद्रियानी प्रेक्ति स्थानी कर सती ह नहीं तो कोई कह दे कि शंट्रह चेर को गीता के पंदरमिय अदे का ग्याने ही नहीं है, वहाँ तो कहा गया मन सश्ठा निद्रियानी, चठी ग्यानेदरी का नाम है मन, इसका उत्तर क्या है? नक्षत्रा नाम हम्शसी विभूतियों, नक्षत्रों में मैं चंद्रमा हूं ऐसे ही मन जो है सठा है लेकिन पांच ग्याने द्रियों का अधिपति है स्वयम ग्याने द्रिय नहीं है ठीक और